कुशल हमारे साथ तैयार है बताने के लिए किस वजह से IndiGo यानी कि इंटरग्लोब एविएशन है कमजोर। कुशल बताइए।
सर देखिए, यहाँ पर <clears throat> ये खबर तो हम सुबह से ही बता रहे हैं कि IndiGo के जो को-फाउंडर हैं Rakesh Gangwal जी, वो उन्होंने नॉन एग्जीक्यूटिव और नॉन इंडिपेंडेंट डायरेक्टर पद से इस्तीफा दे दिया है। और ये इसलिए दिया है क्योंकि आगे चलकर ये अपनी हिस्सेदारी जो है बेचने वाले हैं। अब इनकी खुद की कंपनी में करीबन 14.65 परसेंट हिस्सेदारी है और ये खुद पहले कंपनी के ऑब्वियसली को-फाउंडर तो हैं ही, को प्रमोटर और जो है डायरेक्टर पद पे भी रह चुके हैं। और अब आप देखिए यहाँ पर जो ये हिस्सेदारी घटाएंगे अपनी, इसमें इनकी खुद की 14.65 परसेंट है और इनसे जुड़ी हुई एंटिटीज को भी अगर आप कुल मिलाकर देखेंगे तो करीब करीब सैंतीस परसेंट इनकी टोटल हिस्सेदारी इंटरग्लोब एविएशन में है। अब यहाँ पर ये हिस्सेदारी, ये बोर्ड से इस्तीफा इन्होंने इसलिए दिया है क्योंकि एज अ डायरेक्टर, चाहे नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं, इनके पास काफी सारी अनपब्लिश्ड प्राइस सेंसिटिव इंफॉर्मेशन भी आती है, तो उससे बचने के लिए, यानी कि उससे जो है कोई कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट ना है उनकी जब सेलिंग वो करेंगे अपने शेयरों की, क्योंकि over a period of five years या उससे भी ज्यादा समय में ये अपनी हिस्सेदारी रिड्यूस करने वाले हैं पूरी तरह से। और ये चीज तब हो रही है क्योंकि आप देखिए 30 दिसंबर 2021 यानी कि पिछले साल 30 दिसंबर को ये ईजीएम इन्होंने बुलाई थी और उस ईजीएम में जो आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन में बदलाव होने वाले थे, जिसके तहत जो राइट्स ऑफ फर्स्ट रिफ्यूजल है वो जो है शेयरधारकों ने उस चीज को मंजूरी दे दी थी। अब उस मंजूरी देने के बाद क्या हुआ कि ये क्लॉज हटने के बाद दोनों प्रमोटर्स बिना एक दूसरे की परमिशन लिए जो है अपनी हिस्सेदारी बेच सकेंगे। और उसके बाद ही आप देखिए यहाँ पर ये चीज आती हुई दिख रही है Rakesh Gangwal की तरफ से। और आगे चलकर ऐसा नहीं है कि ये बोर्ड में वापस पार्टिसिपेशन नहीं करेंगे, ऐसा उन्होंने ये चीज भी कही है कि आगे चलकर ऐसा भी हो सकता है कि ये दोबारा बोर्ड में आते हुए दिखे और आगे चलकर एज अ बोर्ड मेंबर ये काम कर सकते हैं। बट नेट नेट अभी जो दिख रहा है ये अपनी जो हिस्सेदारी है 14.65 परसेंट की, वो अगले पांच सालों में पूरी तरह से बेचेंगे।
हम्म तो ये है आपके लिए इंटरग्लोब IndiGo पर इस समय जो खबर आती हुई दिख रही है। आ, बड़ा डेवलपमेंट हुआ है और ऑफ कोर्स स्टॉक भी फोकस में है। सुबह से थोड़ी सुस्ती है, सुबह अच्छी शुरुआत हुई फिर गिरा, अब वापस थोड़ा ऊपर आने की कोशिश करते हुए दिख रहा है, बट नजर रखिए ये आपके लिए एक्शन है बाजार में।